हालो जैहन्टू आला आफ्यू स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल दाई स्कौर्ट एकडमी पे आज हमारी नई उनिट है जिसका नाम है डिटर्मिनेंट नेक्ट डे हमने मैटिक्स पे बात की थी आज हम बात करेंगे डिटर्मिनेंट पे क्योंकि यह जो सब्सक्राइए चखती है अब मेटिक्स क्या होता है अभी तो हमारी 11 चलना है आज हमारी जो क्लास आएगी आपको आपको जो मिलेगी harmonic means मिलेगी harmonic means बोलते हैं हरात्मक स्रेड़ी बोलते हैं उसके बारे में हरात्मक स्रेड़ी क्या होता है इसके पहले हमने GP करवाई हुई है next इसके पहले हमने HP sorry AP के बारे में बताया हुआ है AP और sequence के बारे में बता के रखा हुआ है तो वहां पे आप सारी स कुछ चीज है कोई भी चीज है हर एक चीज बेसिक से बित कांसेप्ट आप सीख सकते हैं इसमें कोई भी दो रहा नहीं है आप हर एक चीज को बिलकुल अच्छे से करिए ताकि आपका एक्जाम जो है एक बार में ही किलियर हो तो आज हम देखेंगे कि आज की जो हमारी exercise है ठीक है आज की जो हमारी exercise है जिस चीज की practice करनी है वो आज हमारा determinant है क्या है डिटर्मिनेंट हिंदी में से बोलते हैं सांडिक हिंदी में से क्या बोलते हैं सांडिक बोलते हैं ठीक है अब इस पर हम question लगाएंगे question क्या होते है लेवल क्या होता है वो सारा सब्सक्राइब तो देखिए जितने भी question आपके उसमें हैं मैंने डाले हुए हैं सारे के सारे question पूरे PYQ है ठीक है और ये question आपके बहुत ही important question है बहुत ही अच्छे question है एक level है इन question के तो आज का हमारा जो first number question है देखिए पहले बहले रिखी हुई है साइन 10 degree माइनस कास 10 degree ठीक है नेक्स्ट यहाँ पे है साइन 80 degree और यहाँ पे है कास 80 degree ठीक है यह यह value है 80 degree है its और determinant में यह value है कह रहा है कि इसका मान क्या होगा जाके option A A option में value 1 आएगी B option में value 0 है C option में minus 1 है and D में value है none of this तो देखिए आपको जब determinant solve करने के लिए बताया गया है तो इसका इससे और इसका इससे multiply करवाते हैं तो यह value हो जाएगी साइन 10 degree कास 80 degree और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और यह हो जाएगा साइन 80 degree कास 10 degree तो यह formula है हमारा साइन A प्लस B तो यहाँ पर value हो जाएगी साइन 80 प्लस का 10 तो यह हमारा हो जाएगा साइन 90 degree इसकी value होती है 1 साइन 90 कितना होता है 1 आपसन नमबर A इस दा राइट आंसर आपसन हमारा A सही रहने वाला है ओके आपसन हमारा कौन सा सही रहेगा आपसन नमबर A इस दा राइट आंसर नेक्स्ट सेकेंड कोश्चन पर बढ़ेंगे तो आज का हमारा सेकेंड नमबर कोश्चन है देखिए हमसे कहा रहा है कि अगर अगर डिटर्मिनेंट आप A, B, C, D इसकी value है कहा रहा 5 है देन कहा रहा है हमसे 3A, 3B, 3C, 3D इसकी value क्या होगी देन कहा रहा है value इसका मान क्या होगा जाके आपसन A, B, C, D चार आपसन है पहले आपसन नमबर कहा रहा है 15 आएगी 45 आएगी 60 आएगी नम आपधीज ठीक है यह value है अब हमें पता है कि कोई भी नमबर का कोई एक नमबर है जैसे यह हमारा डिटर्मिनेंट है इसकी value 5 यहाँ पर यह मैरी डिटर्मिनेंट एक लिखी हुई है 3A, 3B, 3C, 3D तो यहाँ पर कोई एक आपरेशन लगा या रो में या कॉलम में अगर मैं रो एक कॉलम को पटिकुलर लेता हूं तो इससे तीन कामन हो जाएगा तो यह हमारा AC बचेगा इस वाले कॉलम से तीन कामन लेता हूं तो यह value हो जाएगी A, B, C, 100D इसका जो मान है कितना लिखा हूँगा 5, 3 तरका 9, 5 कितना हो जाएगा 45, option number B is the right answer तो इस तरीके से यह होता है अगर यही बात अगर हम matrix के लिए करें तो कोई भी number का multiply अगर किसी matrix में करते हैं तो वो पूरे matrix पे लागू हो जाता है और यहां पे अगर किसी number का हम multiply करते हैं तो वो केवल और केवल एक row अत्वा एक column पे लागू होता है तो यह हमें बात पता होनी चाहिए और यही सारी जानकारी जो हैं यही एक चीजों को बहुत अच्छे से make up करती है तो यह question हमारा यह भी आया हुआ है इस type का ऐसे ही बिल्कुल question आपका एक determinant में पूँचा जाता है जो कि आपके air force exam में कहीं न कहीं वो पूँच भी देता है next हमारा third number question है third number question में देखिए हमसे कह रहा है if determinant of 6i 4i 20 है next में है minus का 3i 3i and 3 है next में है third column में 1 minus 1 and 1 और यहां पर कह रहा है इसकी value क्या है 0 है यह value नहीं given है बराबर कह रहा है कि x plus i y है then हमसे कह रहा है कि x on x and y is equal to क्या y बराबर 2 अपसन c में value है x बराबर 0, y बराबर कितना है 0 अपसन number d में जो value है x बराबर 0, y बराबर कितना है एक है ठीक है चार अपसन हमारे पास में हैं अब यहां पर हमें चीजों को देखना है अब देखे इसका expensive करना है तो 6i पर करेंगे तो यहां पर यह देखे हमारा 3i कितना हो जाएगा 3i हो जाएगा और यहां पर plus कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक है यह हमारा हुआ बनी लिखा हुआ है कोई बात नहीं माइनस 3 पर करेंगे तो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा इसका multiply इससे कितना हो जाएगा 4i और इसका multiply इससे कितना हो जाएगा plus का 20 कुलिए तो प्लैस का हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा 1412 ठीक है ? और इस पर्में करेंगी तो Meyer अटर ओके, ओके, चारते हैं 12 आई और 60 आई हो जाएगा, ठीक है, अब यहाँ पे देखें, इसका हम multiply करवाएंगे, तो 6 का multiply 3 आई से होगा, तो minus का कितना हो जाएगा, 18 और 6 का कितना हो जाएगा, 18 आई, तीन का गुणा करवाएंगे तो minus का 12, और आंगे कितना हो जाएगा, 20 ठीक है, आँगे फिर plus में value लिखी हुई है, 12 और कितना लिखा हो जाएगा, इसके बरावर जो value चल लएगा हमारी x plus i y चल लएगा, 12 हो गया, और minus का कितना हो गया, 60 और कितना हो गया, i, और यह value जो है, x plus i y के equal है, minus 18 से, ओ, कहीं गलत हो गया, पक्का कहीं गलत हो गया, यहाँ पे, 3 आई, plus का 3, 3 आई, plus का 3, तो, 6 तर का 18, plus का 18, 4 तरहीं 12, 3, 4, कहीं पे कुछ गलत हो रहा है, बैलू कहीं न कहीं कुछ गलत लिखी हुई है, बैलू कहीं गलत लिखी हुई है, बैलू कहीं गलत लिखी हुई है, बैलू कहीं गलत हो गलत है, देख लेता हूँ, एक बार यह गर मेरा minus 18 था, यहाँ से देख लेज़े, 6, 18, 6, 18, 4 तरहीं 12, 22, 60, 12, 12, 25, तो माइनस का साट, प्लेस का साट, कैंसल, माइनस का बारा, और प्लेस का बारा आई, वैलो मैं कहीं न कहीं लो, चाहाए यार क्वेश्चन सही नहीं लग रहा मुझे, दिक्कत है इसमें तो, यह क्वेश्चन ने दिक्कत पैदा कर लिए अपने आप में, देख लेते हैं, एक बार क्वेश्चन क्या है, ओ, स्वारी, यह वैलू जो है, हमारी आई है, ठीक है, यह वैलू जो हमारी आई है, 6I, 4I, 20, माइनस 3I, 3I, 3, 1, माइनस 3I, 3I, 3, 1, माइनस 1I, अब यह हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यह वैलू जो हमारी थी, यह ही पर गलत हो रहा था, ठीक है, अब यहाँ पर देखे, गलत कहां से हो रहा था, एक बार क्वीश्चन से, क्योंकि देखे, अब इसपर लेगे, एक स्पैंसन करेंगे, तो यह हो जाएगा 6I, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, माइनस का 3, ठीक है और यह कितना हो जाएगा प्लस का तो कि माइनस थीन पर करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और कितना आई इसका मल्टिप्लाइ इससे तो कितना हो जाएगा माइनस का चार और इसका मल्टिप्लाइ इससे तो कितना हो जाएगा प्लस का 20 ठीक है माइनस का जीरो हो गया, तीन जगों कितना हो गया, बारा, और कितना आई हो गया, और आंगे कितना हो गया, बीटते हैं, साट, और कितना हो गया, यहाँ पर हो गया, प्लस का कितना बारा, और कितना आई, और यहाँ पर माइनस होना चाहिए था भाई, फिर कहीं गलत हुआ यहाँ पे 3 आई पे करेंगे तो माइनस का 4 और माइनस माइनस प्लस ठीक है और अगर एक टे किया हुआ है तो इसका मल्टिप्लाई इससे और इसका मल्टिप्लाई इससे अच्छा हाँ तो माइनस का यह 60 होगा जाते है माईनश साट यहां से एकस प्लेस आई यबावर जीरो तो यहां से एकस प्लेस आई वाई बढावर जीरो तो यही हमारा अंसर रहने होगा है ओके यहीं हमारा अंसर सही होगा ओके अज़ेश्ट हमारा फोर नंबर कोईशन ठीक है फोर्थ नंबर कोईशन फोर्थ नंबर कोईशन में देखे वैल्व जो हमारे पास में है फोर्थ नंबर कोईशन है वैल्म फंफन फंफन नेक्स ऐसरब कोईशन में गातके हैं अब्स इस से हैं नेक्ष घमारा है भी प्लस इस सी विए A plus का C, ठीक है, और C में value जो है, करा A plus C है, थाड़ का लब यह हमारा है, ठीक है, और कर रहा है कि इसकी value क्या होगी जाके, option A value कर रहा है, A, B, B, C, plus का A, C रहेगी, option B value 0 रहेगी, option C, minus का, A, B, B, C, plus का C, A, रहेगी, option D, none, आप दीज, चार आपसे ने, देखें, बहुत भारी भरकम question लग रहा है, जब यह बहुत भारी भरकम question लग रहा है, तो यहाँ पर देखी, अगर चाहो, ठीक है, अगर चाहो यहाँ से, तो कुछ करके देख लेते हैं, क्या, क्या करते हैं, कि यह जो है हमारा, इसको इसमें जोडने की यह हमारा BC दिखा हुआ है प्लस का आंगे कितना हो जाएगा AB फिर कितना हो जाएगा AC नेक्स्ट यहां पर हो जाएगा हमारा फिर अगर बात करें तो इसको BC से ही चालू करेंगे AB और प्लस का कितना हो जाएगा AC नेक्स्ट हमारा इसको भी BC से चालू करें AB प्लस का कितना हो जाएगा BC AB प्लस का कितना हो जाएगा AC आंगे बात करें तो A into B plus C B into C plus A और C into A plus B ये रहेगा ये रहेगा ठीक है? यहां से AB, BC, CA सबसे कामन देंगे तो AB plus का BC plus का CA ये हमारा पूरे से कामन हो गया 1, 1, 1 1, 1, 1 नेक्स्ट आंगे बात करें है AB plus C BC plus A and C, A plus अब यहां पर मैंने देखा हुआ है कि दो कालम हमारे कैसे हैं बाराबर हैं तो इस डिटर्मिनेंट की जो वैलू होगी कितनी मिल जाएगी? 0 मिल जाएगी या कि अगर आप इससे नहीं लगा पा रहे हूँ नहीं आपको समझ में आया हुआ है तो थोड़ी देर के लिए ये वैलू देखो दो कालम यहां पर हमारे बाराबर है तो इसकी वैलू कितनी हो जाएगी? 0 हो जाएगी अपसन हमारा B रहने वाला है ठीक है ठीक है लेकिन अगर आपको यहां से समझ में नहीं आता है कि आपने ये नहीं कर पाया तो आप फिर क्या करेंगे? तो देखे दूसरा हमारा प्रोसेज क्या है? यहां से अगर हम A बरावर 1 B बरावर माइनस 1 और C बरावर 2 लिख लें तो यहां से देखे हमारा एक, एक, एक है पहले कालब में आँगे B, C B, C माइनस 2 A, C, 2 और A, B माइनस 1 ठीक है? B प्लस C B प्लस C कितना हो जाएगा? वन एक का गुणा में कर वाएँगे तो एक क्यों हो जाएगा? A प्लस C अब इसका एकसपैंसन कर लेना है ठीक है? इसका क्या करेंगे? एकसपैंसन करेंगे तो वन पे एकसपैंसन करेंगे तो देखे जीरो हो जाएगा और यहां पर कितना हो जाएगा? माइनस का 3 तो यह वैलू माइनस के 3 हो जाएगी और यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस ठीक है और इसका इससे इसका इससे तो वैलू कितनी हो जाएगी इसका इससे जीरो और यहां पर कितना हो जाएगा multiply 3 का करवाद है प्लस का एक और इसका multiply इससे तो यह 1 और माइनस का कितना 2 तो यह हो जाएगा माइनस 3 प्लस का छे और यह कितना हो जाएगा यहाँ पे 1-2-1 प्लस के मल्टिप्लाई तो यह वैलू कुछ गड़वड हो रहा है लग रहा है वन पर करवाया तो माइनस 3 माइनस माइनस प्लस रहेगा यह तो यह तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ठीक है यह यह तो माइनस माइनस प्लस रहेगा यह हमारा माइनस माइनस प्लस हो जाके 2 पे किया तो 2 और इसका इससे और इसका इससे तो यह भी प्लस हो गया अच्छा है हो गया ठीक है आंगे हम बढ़े आंगे बढ़ेंगे तो यहा पे 1 पे करेंगे 1 पे करेंगे 1-2 तो यह हुआ जाके तो यहां value कितनी भी लिए minus का 1 ठीक है यह minus का 1 तो 6-3-9 value कितनी आई 8 है यह इस तरीके से अलगी नहीं रहा है दूसरा सोचेंगे A, B, C A हमारा B, हमारा C हमारा ठीक है यहां पे देख लेते हैं तो उसके according value जो हमारी i-expansion करने पे है इसमें short trick लागू क्यों नहीं हो रही है B, C B, C minus 2 A, C A, C 2 A, B, 0 A, B, minus 1 यह होना चाहिए था A, B, minus 1 A, B, minus 1 और B, plus C B, plus C, 2, गुणा 1, A हो गया A, plus C, 3, minus 2 A, minus 3 हो गया A, plus B, value 0 हो गया यहां पे कुछ गर्लत हुआ है लगेगा लेकिन बस बात यही है कि कहीं गलत नहों पाए तो यहां पे देखिए एक पर करेंगे एक्सपेंसर तो 0 और यह कितना हो जाएगा minus कती ठीक है यह minus 2 पे करेंगे तो value 0 मैनसullah प्लस हो जाएगा इसके इससे यह मारा कितना हो जाएगा multiply कर आएगँ एक पर करेंगे तो इसका multiply इससे minus 1 और इसका इससे minus कतो ठीक है तो यह यहां पी जो चीजे हैं है खिक है यहां पटि जो चीजे हैं यहां पे वो सही से लिकिए हैं okay तो हमारा इसके क्योंड और उसके क्योंड दोनों के क्योंकि dock लान सकते हैं और यह दूँ है अधिक गाफ फाइप नंबर कुश्चंड फाइप नमबर कोईशन, देखिए, फाइप नमबर कोईशन में एक डिटर्मिनेंट वैलू है, वन, वन लिखा हुआ है, एंड लॉग E, बेस E, नेक्स्ट हमारे पास है, लॉग 10, बेस 10, आंगे है 5, 5 और 5, ठीक है, नेक्स्ट में है पाई, फूड पाई, और E, और हमसे कह रहा है कि इसका मान क्या होगा, अपसन A, ठीक है, हमसे कह रहा है कि इसका मान क्या होगा, अपसन A, पाई होगा जाके, अपसन B, E होगा जाके मान, अपसन C, 0 वैलू होगी, अपसन D, 1 मान होगा जाके, ठीक है, यह, अब हमें पता है कि लाग E, बेस E, कमान 1 होता है, लाग मांच लिया हुआ है तो यहां से 1 1 1 पर भी 1 1 ओंफान ये वालु हो गई पाई next में अपर पाई नेक्स्ट में थों तो इन डूनूंट कि जो वैलू है यह दो काला हम वारे सेम है तो यह इसकी वैवालू कितनी हो जाए książ continues वैल ए हो die लुकिल अपसेन के इसता राइट है, ठीक है, ऐसे ही question आपको लगाना है, इसमें क्या भेद था, कुछ भी भेद नहीं था, बस हमें understand करना था कि चीजें कैसे होंगी जाकर, ठीक है, चीजें कैसे होंगी जाकर, तभी हम चीजों को लगा पाएंगे, नेक्स्ट हमारा six number question यह मेरा five number question था next मेरा six number question six number question में देखिए value है अपने पास में करा है कि in determinant value है a b a alpha minus b next में है b c b alpha minus c next में है two one zero ठीक है कर रहा है कि इसकी value जो zero है और alpha जो हमारा है is not equal to half है then कह रहा है कि value इसकी क्या होगी जाकी ठीक है then option a b c and d कह रहा है कि a, b, c are in ap next में है a, b, c are in gp next में है a, b, c are in hp और d नंबर में है none आप ठीक है अब यहां पर हमें question देखिए अब यहां पर देखिए हमें क्योंकि a alpha minus b है तो यहां पर क्या करें कि c c3 करें यहां पर c3 tends 2 c3 minus alpha c1 plus का यहां पर b करें ठीक है c3 में क्या करें कि first वाले कालम में alpha का गुणा करवाएं और third वाले कालम में यहां पर क्या कर दें sorry second वाले कालम को जोड़ दें तो यहां पर हो जाएगा c2 इस तरह के से चुकि हमें कुछ systematic करना है यह expansion करोगे तो लंबा तगड़ा होगा जाके वो हमाएं थोड़ा दिक्कत दे देगा तो यहां पर देखे हमने किया हुआ a b और यह कितना हो गया 2 हो गया b c1 हो गया अब c3 में ही चुकि add करना है तो c3 हमारा है a alpha minus का b minus करना है a alpha c1 alpha तो alpha हो गय हो गया और सीवन के जिए हो गया plus करना है c2 की वैलू कितनी है b इस तरीके से सब के साथ में तो b alpha minus c और यह हो गया minus का b alpha plus का कितना c next में हो गया 2 alpha ठीक है यह हमारा क्या हो गया 0 minus का 2 alpha plus कितना यह वैलू पी जाकि हमारी तो यहां से a alpha यह इस से यह इस से cancel हो गया इससे यहisc कैंचल हो गया यह हमारा बचा जाकि तो यहां से देखिए हमारे पास value बची जाकि यह भी टू बी सी 1 और यह यहां पर हमारा कितना मिला 0 जीरो और कितना अव्यारगरा्वारम मिला गधा कि अब x का expansion करेंगे तो इसका expansion इस पे करवा लो ठीक है इसका इस पे करवाएंगे तो ये वाला छोड़ दो और ये वाला छोड़ दो तो यहां से कितना हो जाएगा ac और minus कितना 20 square और इसकी value पहले भी our lady हमें 0 given है ठीक है तो बरावर कितना हो गया 0 तो यहां से हो गया हमारा 20 square बरावर कितना ac या b बरावर कितना हो गया ac अंडर root में तो ये जो value होती जो प्लान मिला हुआ है gp कम जा हुआ हुआ क्योंकि if three numbers are gp, a कम b कम है, then b square is equal to ac होता है ये b is equal to root ac होता है तो ये सारा सब कुछ आपको देखना है, ठीक है next हमारा six number question है, six number question, six number question में कह रहा है कि determinant है value a, b, c की बेन है next में है a square, b square और कितना है, c square ठीक है आँगे है a cube minus one, b cube minus one and c cube minus one ठीक है, कह रहा है कि इसकी value zero है then हमें क्या मिलेगा देखते हैं option a, b, c, entity first option में value कह रहा है कि a plus b plus c is equal to zero next में कह रहा है कि a, b, c is equal to one next में कह रहा है कि a plus b plus c is equal to one और next में कह रहा है कि देखते हैं चार आपस हैं हमारे पास में तो यहां से हमने एक चीज़ देखी क्या, कि अगर मैं इसको देखे, a, b, c एक determinant में इसको करना है a square, b square, c square next महारा हो गया a square, sorry, a cube b cube और c cube minus common ले लिया यहां से तो हमारा फिर हो गया a square, b square, c square oh sorry a, b, c a square, b square, c square और यहां पर होगे one, one, one इससे अगर, इससे या इससे के बाद, ठीक है यहां से कोई को भी एक अगर ले ले यहां पर इससे, a, b, c कामन ले, a, b, c, कामन ले लेंगे ठीक है इससे, a, b, c, a इससे कामन ले ले, b, c, c इससे कामन ले ले, तो हमारे पास जो बचे का जाके, ठीक है तो यहां से, a, b, c कामन ले ले ले, और यह हमारा इससे, minus one, बचे का जाके और यह हमारा एक साथ में तो यह होगे value यहां पर देखेंगे यह हमारा 111 तो यहां से देखिए A B C A square B square C square 111 बरावर कितना है इसको 0 के बरावर ले जाओगी तो A B C minus 1 बरावर 0 या A B C बरावर वैल्यू कितनी हो जाएगी नाट 1 ठीक है इस नाट 0 इस 1 होगी जाके वैल्यू तो यहां पर आप देखिए कि जो चीजें हैं आप अगर कर रहे हो यहां पर देखा आपने कि A B C A square B square C square यह कैसे हो जाके तो अगर इससे A इससे B इससे C कम ले लेंगे तो इधर 1 बचेगा इधर भी 1 बचेगा इधर भी 1 बचेगा फिर एक कालम अत्वा एक औरो कालम को इंटर्चेंज कर लेंगे तो जो इस तरीके का साइट का यह जो हमें मिलना है यही हमें थोड़ी दिरवबाद में ऐसे मिलना हुआ दिखाई देगा जिसको हम बोलेंगे कि यह हमारा जीरो के इक कुल जाएगा जब जीरो कोड़ जाएगा तो ABC वेवेएधी जीरो हो जाएगी हैं नेक्स्ट मेरे सेवन में ठीक है सेवन नंबर कोष्टेंट देखें सवार हमेरे सेवन Emperorना हेही नेक्स्ट मारे टनमब ड शोशन हो कर जाके, एक नमबर question में, value है, हमसे देखी, क्या रहा है कि अगर, ठीक है, value हमारे पास में है, a plus b, b plus c, और c plus a, next value है, b plus c, c plus a, और a plus b, next value है, c plus a, ठीक है, a plus b, और next value है, b plus c, मराबर, k, next आगे value है, क्या रहा है कि a, b, c, b, c, a, a, b, c, b, c, a, c, a, b, c, a, c, a, b, c, a, b, c, a, c, a, b, का मान क्या मिलेगा, option a, b, c, a, c, a, d, d, चार option है, पहले, आपने value, one, two, three, Jak .... jadi value हमसे कह रहा है, तो यहाँ से देखे, a क्या होता है, बड़ा वाला method क्या होता है, कि पहले, a, b, c, लिखो B plus C C plus C लिखो फिर C बारा लिखो ऐसे गरके यहां पर देखिए 2, 4, 6 6 side में इसको part में बरावर बरावर काटके लिखना पड़ेगा कुछ दिर value क्या होगी कुछ column या कुछ row कुछ column मैं same मिलेगे कुछ row same मिलेगी value cut चाहेगी two times ऐसा देखने को मिलेगा जो ऐसा होगा जागे तो K की value हम कितनी बता देंगे दो बताएंगे या की या की जो हमने बताया हुआ है कि A बरावर 1, B बरावर minus 1 और C बरावर दोलिको value find करो और देखो expansion कर लो तो यहां से देखे A plus B value कितनी हो जाए कि 0 देखे भी प्लस C, B plus value 1 हो जाएगी, A plus C value कितनी हो जाएके 3 हो जाएगी B plus C value यहां पर Naat 3 होगी जाके यह तो A कहीं होगी जाके B C value कितनी होगी जाके 1, C A कितनी value हो जाएगी 3 हो जाएगी ठीक है, next a plus b value कितने होगी 0 जाके, यहाँ पे a plus c value कितने होगी 3, a plus b value 0, b plus c value कितने हो जाएगी 1 हो जाएगी, यहाँ पे देखिए, a plus b value 0, b plus c value कितने हो जाएगी 1 हो जाएगी, a plus c value 3 हो जाएगी, b plus c value 1, a plus c value 3, a plus b value 0, a plus c 3, a plus b value 0, b c कितना 1 हो जाएगी, इसको expansion करने हैं तो यहां पे 0 का तो 0 हो जाएगा माइनस 1 पे करेंगे तो यहां पे देखें तीन का गुणा एक में कितना हो गया 3 माइनस का 0 प्लस के 3 पे करेंगे तो यहां से देखें इसका यह 0 और आंगे कितना हो गया माइनस का 9 तो यह वैलू यहां पर देखएंगे तो यह होगिया मैनिस का 3 ठीक है और ये कितना हो गया 927 नोत्र कर कितना होगिया 27 होगिया मैनस को ठीक है तो वैलु कितनी होगिया 27 सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर वन माइनस वन दो यहां पर इसका कर लिए एक करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस दो माइनस वन माइनस प्लस और इसका इससे वन और कितना माइनस का दो प्लस के दो पर करेंगे तो इसका यह हो जाएगा माइनस वन और आंगे कितना हो जाएगा माइनस का चाहिए तो दो यह कितना हो जाएगा माइनस का तीन आंगे कितना हो जाएगा माइनस का दस त तो दस, चार चॉग्दा हो जाएगा यह कुछ गएत हो गया कहीं पर हन्तरना मिलना चाहिए यहाँ एक पे करेंगे तो मैयनस का ठीक है एक पे करेंगे प्लस एक मैनस का ठीक है दो पे किया तो दो पे इसके करेंगे इसका कितना हो गया माइनस का एक इसका कितना हो गया माइनस का चार तो माइनस का पांच पांदूना दस हो गया तो यहां पे देखेंगे कुछ एक चीज यहां पे तो यह हमारा कितना हो गया माइनस का तीन होन लेंगई कहीं पर गलत नहीं हुआ क्योंकि बरावर बेलू यह चल रही है ठीक है यहां पे देख लेंगे एक यह हमारा 0 होगया कोई मतलब नहीं रहा कि इसका इससे करेंगे तो एक का गुणा एक से यहां गलत तो किया हुआ है एक पर करेंगे इस माइनस यह होजाएगा और इसका गणा इससे होगा कितनी वेल्यू आजाएगा एक आजए कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा यहां पर क्या हो रहा है तो इन हमारा मैनस का 1 और कर नो तहाँ कितना होगा 25 तो यह मैनिस का 28 बरावर कितना मैनस का चौदा कंश कर चौदा दो नी तो यह हो गया दो इधर बचा के, तो के कमान कितना आया हुआ है, दो, स्वारी, इसमें देखिए, वैलू यही है, कि यहां पे आपने मल्टिप्लाई अगर सही से करवा लिया, तो सही है, थोड़ा सा भी अगर लोचा कहीं पे हो गया, तो वैलू वही मैश नहीं करेगी, दिक्कत होगी, चोकि आज की जो कुश्चन है, यहां पे डिटर्मिनेंट में यह थोड़ा ध्यान देना होता है, अगर आप ध्यान नहीं दोगे, तो यह कुश्चन आपका बहुत बड़ा था, बहुत बड़ा था भाई, इतना बड़ा था कि आपको कम से कम पांस मिनट चाहिए थे इसको करने के लिए, और लेकिन यही कुश्चन आपने बिल्कुल कुछ भी टाइम नहीं लगाया, और देन आंसर इसका रेप्लाई कर लिया आपने, ठीक है, तो यह भी आपको सोचना है, और आपको एक्सपेंशन करके कर जाना है, तो एक्सपेंशन भी कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर आप एंडे के तयारी कर रहे हैं, तो expansion करके जाएंगे तो भाई मर जाओगे ये कही question लगा पाओगे तीन गंटे में क्या घर होगे ठीक है तो हाँ ये यहाँ पे जरूर ध्यान देना है यहाँ पे जो multiply में थोड़ा गलत हुआ तो उसके लिए स्वारी लेकिन आपको ऐसे ही करना है नेक्स्ट नमारा 9 नमबर question देखिए 9 नमबर जो question है यहाँ का हमागा येस value कह रहा था हमारे पास में कह रहा था अगर एक determinant में value है x plus 2 sorry x plus 1 x plus 2 x plus a next में है x plus 2 x plus 3 x plus b next time x plus 3 x plus 4 x plus c ठीक है ये value है is equal to 0 है then हम से कह रहा है कि a कामा b कामा c r किसमे होंगे option a किसमे होंगे option a c a p में option b gp में option c hp में option d अन अहुप दीज टेंस टू c टू c माइनस का c1 and c3 टेंस टू सी टू माइनस का कितना c3 माइनस का कितना c2 तो यहां से इसको घटाएंगे तो यह देखे एकस प्लस वन एकस प्लस टू and एकस प्लस एही मिलने वाला है c2 to c1 को घटाएंगे तो यह हो जाएगा कितना x x से एक क्रेंसल हो जाएगा वैलू बचेगी और यहां पर भी वैलू कितनी बचेगी बान ही बचेगी क्योंकि x प्लेस 3 से x प्लस टू गटाएंगे 1 बचेगा यहां पर देखे यहां पर x प्लस b यहां पर जोके हमारा x प्लस b लिखा हुआ है अब यहां पर कितना बचेगा b-a ठीक है? C3 के लिए हमने क्या किया C3-C2 तो यहां से 3-2 घटाएंगे 4-3 घटाएंगे और यहां से इसको घटाया तो मैंने मेरे पास कितना बचा हुआ है यहां पर इसको घटाया तो C- कितना भी ठीक है? अब यह हमने कर लिया यह करने के बाद में फिल मैंने क्या किया कि फिल इसको इससे घटाया ठीक है? इसको इससे घटाया तो C1 नहीं R1 sorry R1 tends to R1 minus R2 ठीक है? अरे एक्सपैंस कर लो एक्सपैंसन कर लो सीडिस सी बात है X प्लस 1 पर करेंगे X प्लस 1 पर किया तो यहां पर देखे X प्लस 1 पर किया है तो यहां पर देखे यह हमारा इससे होगा तो C minus B और minus का हो जाएगा B और plus का कितना हो जाएगा A ठीक है? X प्लस 1 पर किया आंगे हो जाएगा minus कबार इसका इससे करेंगे तो देखें यहां पर value X plus 2 and C minus B ठीक है? इसका इससे तो इसका इससे भी होगा तो यह हो जाएगा minus का X plus A ठीक है? यह हो जाएगा plus का 1 रहेगा तो इसका इससे होगा तो X plus 2 and B minus A और इसका इससे करेंगे तो minus का X plus कितना A ठीक? यह हो जाएगा ओके अब यहां पर देखा तो माइनस माइनस हो गया माइनस भी माइनस भी टू भी हो गया तो माइनस का टू भी प्लेस थी तो यहां से देखी एक्स प्लेस वन ठीक है और यहां पर हो गया माइनस का टू भी प्लेस का एक्स का कितना से यहां पर इसको करेंगे माइनस इसका उसे करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा कितना XC और मायनस का कितना B X मायनस का XC XC-V X मायनस का 2C और मायनस का कितना टुबी माйनस गुना करवाएँगे तो यह फियो हो जाएगा X 14 ठीक है कि इस तरीके से करवाएंगे तो बहुत लंबा हो रहा है या इस तरीके से ठीक है तो यहां से इस प्लस का 2b-स कितना 2b-4- x और वाइनस का है ठीक है अभी चुकि यहां पर इसका मल्टिप्लाइ नहीं हुआ तो इसको भी मल्टिप्लाइ में लगा दो तो यह हो जाएगा माइनस का 2BX, देखे हैं, माइनस का 2BX, फिलाल इस टाइप को क्वेशन नहीं आने वाला है, ठीक है, और ये माइनस का 2BX, और प्लेस का कितना हो जाएगा, AX, प्लेस का कितना हो जाएगा, CX, ठीक है, एक्स का करवा लिया, एक करवाएंगे तो माइनस का 2B, प्लेस का A, और प्लेस का C, ठीक है, माइनस का अंदर मल्टिप्लाई, तो माइनस का कितना हो जाएगा, XC, माइनस का, माइनस माइनस ब्लस BX, और माइनस माइनस ब्लस 2C, और माइनस माइनस ब्लस का 2B, ठीक है, और फिर अंदर माल्टिप्लाई होगा, प्लस का X, और प्लस का E, यहाँ पर पर इसको चुपके ये भड़ा सब प्लेस में रहेगा ये वाली वेलुट फ्लस में ही लिखना है तो ये हमारा हो ये प्लेस का ठीक है कितना वी एक्स माइनस का कितना एक्स और प्लेस का कितना टू बी माइनस का कितना टू ए और माइनस का कितना एक्स माइनस का कितना ए ठीक है तो बी एक्स यह हमारा बी एक्स है यह वाला बी एक्स और यह वाला बी एक्स माइनस प्लेस माइनस बी एक्स कैंस है एक्स को हम देखेंगे एक्स मारा कहा लिखा हुआ है यहां पर आंगे हम देखेंगे फमान सकाहिए क्स का 시청 bay ये लिखा हुआ है मैंगनज कर टू अच्छा टू बि और अ dei प्लिस यह पल सकाल माइनस है गर आध clay द Premier तो गए थेक है यह हमारा हो गया है आंगे बड़े तो C प्लस का सी तो एक देखिए ये हमारा टूसी है ये हमारा सी है ठेक है और आंगे बड़े तो सी हमारा कहा मिला है तो सी सी तीन सी और आंगे बड़े तो एकस ये हमारा है तो एकस से ये ये कैंसल हो गया एकस तो यहां पर केवल और केवल सी बचा हुआ है तो सी कितना हो गया तीज मसी आंगे बढ़े तू भी मांगे उसकता बचा एक बचा हुआ है तो यहां पर तू सी सी कहीं पर लोचा हो रहा है ठीक है कहीं पर सी वाले लोचा हो रहा है तू भी मैनस का ए यह मैनस का टू सी हमारा हो न चीए यहां पर यह कौन सा पार्ट का है तू सी इसका यह है ना तू सी मैनस का टू भी मैनस मैनस प्लेस एक सी मैनस का एक सबी मैनस का टू सी प्लेस का टू सी मैनस का टू की तो यह मारा मैनस का होगा नाट प्लेस का होगा यह मारा मैनेस कर आएगा तो यहां पर एक चीज हमने देखी कि माइनस 2C से C घटाएंगे तो कितना कुछेगा माइनस का C, माइनस का A और प्लस का कितना 2B, बरावर वैलू कितने हो जाएगी 0 तो 2B बरावर वैलू हो जाएगी A plus C, या B बरावर A plus C अपान कितना 2 यह कंडिशन होती है A P की, तो आप संदी इसका आइट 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 आइगा, इतना बड़ा कोश्चन जो है आपको मुझे नहीं लगता मिलेगा, यह NDA में तो मिल सकता है तो इस वाले कोश्चन को आप याद कर लीजिए and देख लीजिए कि आपका इसका आंसर जो है A P ही रहेगा, ठीक है, फिलान इसमें टाइम तो लगता ही है, बड़े कोश्चन है इनमें टाइम लगेगा और आपको करना भी पड़ेगा, अगर आ रहा है तो वहां पे अगर एक कोश्चन में अगर आपने 30 सेकेंड लिया हुआ है तो दूसरा कोश्चन में अगर 2 मिनट लग रहा है, तो आप उसको कर लो, छोड़के भागो नहीं, ठीक है, तो यह हमारा 9 नमबर कोश्चन था, नेक्स अमारा 10 नमबर कोश्चन है, 10 नमबर कोश्चन में करा है कि अ देन हमसे कर रहा है कि 1 लाग X बेस Y, नेक्स में है लाग X बेस Z, आगे वैलू है, कर रहा है कि लाग Y बेस X, 1 है, नेक्स में कर रहा है कि लाग Y बेस Z, ओके, नेक्स में वैलू है कर रहा है कि लाग Y बेस Z, नेक्स में वैलू है कर रहा है कि लाग Z बेस X, नेक्स हमारी व है लाग जट बेस वाई नेक्ट में वन है और कह रहा है कि इसका मान क्या होगा जाके अप्शन ए भी सी एंटिटी ठीक है और इसका जो पहला अप्शन है वैलू जीरो है अप्शन बी में वैलू बन है सी में वैलू है लाग एक्स वाई जैट बेस ली डी में वैलू है नानाब दिए देखिए जब भी अगर इस तरीके का क्वेशन है आपके अगर अंडी ए एयर पॉरस रिचाम में यह वाला क्वेशन आ रहा है तो आप हमें पता है कि यहा पे जो वैलू लाग में लिकी हुई ये वही value base में लिखी इसकी value 1 हो जाती है, तो यहाँ पर देख रहे हैं log x log x अगर है, तो इसको क्या बना ले, इसको भी बना ले क्या? log x base x, ठीक है? जहाँ जहाँ पर अब इसके साथ में y-y था, तो यह हमारा हो जाएगा, log y base कितना y, और यहां पर कितना हो जाएगा log z, डेस कितना हो जाएगा z, इस वाले पूरे से log x कामन ले ले, ठीक है, तो और इस से पूरे से क्या ले ले, log y कामन ले ले, और इस से क्या ले ले, log z कामन ले ले, तो यह हमारी जो determinant है, एक तयार होगी जाके, log x, ठीक है, यह 1 upon y, हाँ, log x, ये 1 UPON में common लेगे पूरा सब्स, ठीक है? तो इवैलू हो जाएगी log X ठीक है? next log X next हमारा हो जाएगा log X ठीक है? log X, log X, log X next next अगर इसका हम लेगे पूरे का common, ठीक है? यहाँ पर इसका अगर common लेगे इसका log X common लिया है ठीक है तो अगर इसका वाला कामन लिया है तो यह हो जाएगा log X और यहाँ पे हो जाएगा log Y और यहाँ पे हो जाएगा log Z इसमें हो जाएगा log Y और इधर हो जाएगा log Z और इधर हो जाएगा log X है तो यह हो जाएगा log Y और next यहाँ पे हो जाएगा log Z log x, log x, log x question कुछ गलत है क्या log y, base y, log z अगर मैंने इससे पूरे से log x, 1 upon log x कमल लिया हुआ है तो log x, इसका भी log x, इसका log x, इसका भी log x लेकिन बन अपान एक्स पूरे से कमल लिया है तो log x, y, z next का हो गया log x, y, z next का हो गया log xy ठीक है ओके ओ स्वारी यह गलत हो गया कि log xy पहली रो दूसरी रो तीसरी रो यह तो सब बराबर मिल नहीं है इनका मान जो होगा क्या मिलेगा 0 मिलेगा जाके ठीक है इनका मान क्या होगा 0 मिलेगा तो यह हो जाएगा 1 upon log x log y log z और इस पूरी टिर्मनेंट का मानद 0 तो फाइनल अंसर क्या मिलेगा? 0 मिलेगा, ठीक है? फाइनल अंसर क्या हो जाएगा? 0 हो जाएगा, चुकि यहाँ पे हमें देखना है जब हमारा 1 था तो उसको हमें मेक अप करना है धेन इसके बाल अंसर बताना है ठीक है 10 नमबर 11 नमबर क्वेश्चन है 11 नमबर क्वेश्चन में देखिए 11 नमबर क्वेश्चन में यहां की एक डित्रमिनेंट वैलू है A1 A2 A3 Next में वैलू है M A1 M A2 M A3 B1 B2 B3 और कह रहा है कि इसका मान क्या होगा जाकि Option A Value कह रहा है 0 होगी Option B M A1 A2 A3 Option C M A1 A2 B3 Option D None of this तो देखिए जब भी अगर रेटर में रेटर में एक इस टाइप का क्वेश्चन हो एक इस तरीके से रो लिखा हो दूसरे में कुछ Multiple हो और तीसरा हमारा कुछ अलग से हो तो यहां से तीसरी वाली रो से अगर हम M common लेने तो पहली दूसरे कालम से M common लेने तो पहले कालम में A1 A2 A3 दूसरे कालम में B1 A2 A3 और तीसरे कालम में B1 B2 B3 रहेगा अब यहां पर दो कालम हमारे सेम है तो इस ट्रिटिनेंट की value कितनी हो जाएगी 0 तो यह M into 0 कितना हो जाएगा आंसर 0 अपसर नमबर A इस तरह आइट आंसर ठीक है तो इस तरीके का question हमें जरूर करना है उसको लगाना है ठीक है नेक्स्ट हमारा 12 नमबर question ओके देखे 12 नमबर आप हमें question करना है 12 नमबर जो question है हमारा लिखा हुआ है 1 प्लेस एक्स 1 1 1 1 प्लेस वाई और next value है 1 1 1 1 प्लेस जैड़ ठीक है इस तरीके से value है खहरा है कि आपसर इसका क्या रहने वाला है आपका ये यंडिये का question है यंडिये में बहुत टाइम पूचा गया है Air Force Navy में भी ये question जो है repeated question है value x y z ठीक है और 1 प्लेस 1 अपान X प्लेस 1 अपान Y, 1 अपान Z है, ठीक है, अपसन B में वैलू है, 1 अपान X प्लेस 1 अपान Y, प्लेस 1 अपान Z, अपसन C में वैलू है, ठीक है, अपसन C में वैलू है, X, Y, Z, अपसन, ये Z हमारा लिखा हुआ है, अपसन B में वैलू है, ठीक है, अब देखिए इस टाइप का question है यह हमें करना है आपका यह repeated question है ठीक है और यह repeated question है इसको जरूर हमें करना है तो यहां पे देख यहां फे देखिए इसके लिए क्या करें कि यहां पे ठीक है यहां पे फिर वही जो ABC वाला आ हम pattern मान रहें थे कि a बरावर यहां एक्स बरावर कितना हो जाएगा वन वाई बरावर कितना माइनस वन एंड जड बरावर कितना तीन रख लो रखते हैं तो यहां से देखिए कितना हो जाएगा 1 plus 1, 2 हो जाएगा 1 हो जाएगा, यह हमारा 1 हो जाएगा, 1 plus y कितना 0 और यह 1, 1 और यहां कितना हो जाएगा 3, इसको solve करेंगे, 2 पे solve करेंगे, तो यह value कितनी हो जाएगा, minus 1, minus 1, तो आंगे यह हमारा 3 हो जाएगा, और minus का कितना हो जाएगा एक हो जाएगा प्लस का एक पे करेंगे तो यहां से इसकी value 1 और यहां पे कितना minus 0 तो minus का 2 और 2 यह से एक टेगा minus 2 और 2 एक हम minus का 2 और plus का कितना 1 तो value इसकी कितनी मिलेगे दो दूनी चार में एक लिया कितना minus का देगे बात आई समझ में अब जब ये बात समझ में आ गई ही तो इसकी वैलू कितनी दुवारा से फिर देख लेंगे दो 0-1 एक पर करेंगे तो इसका मल्टिप्लाई इससे 3 और इसका मल्टिप्लाई इससे 2 और यह 1 हो गया तो 2 एकम 2 मैनस कर दो 2 से 1 कर 3 गटा 2 मल्टिप्लाई फिर ठीक मैनस 3 आ गया हमारा कंफर्म हुआ एंड अब आपसन में वैलू रखेंगे कि मैनस 3 हमारी वैलू क्या देगा 1 अपान 1 1-1 प्लस-1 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 तो 1 अपान 2 यह हमारा मिलेगा नहीं एकस-वाइ-जड यह भी वैलू देगा नहीं यहां पर करेंगे तो प्लस-1 माइनस-1 वैलू कितनी होगे यह तो 0 हो गया तो यह होगे 1 प्लस-1 अपान 2 यह होगे 1 अपान 3 तो यह भी हमारा आपसन गलत हो जाएगा फर्ष्ट आपसन अप देखे इसको कैसे चेक करना है यहां पर दो यह हमारा है जड बरावर दो लिया था हमने तीन नहीं लिया था ठीक है तो इसका गुणा पूरे में करवाएंगे तो माइनस-2 हो जाएगा इसकी जगे कितना हो जाएगा माइनस का दो हो जाएगा इसकी के जगह खेर हमारा कितना हो जाएंगा माइनस का रॉसके जगह कितना रख लेंगा माइनस का दो रोग रोग लेész फीक है और यहां पर एक और माइनस एक क्योंकि भेलीडिय क्यां epic क्लिशतने हिए तो यह हमारा बचेगा वन यह वाला बन और इधर कितना वा ग reden to तो यह होगे कितना 3 by 2, तो 2 से 2 cancel minus 3 by 2 बची है, आपसर नमबर A इस तरह आइटांचा, आपसर हमारा A सही रहने वाला है, ठीक है, आपसर हमारा क्या होगा, A सही रहेगा, तो यह तरीका जो है, जो consider कर रहे हो, आप यह best है, बेस्ट तरहीका है आप इन चीजों को, इससे बहुत आसानी से रीष्ट कर सकते हो, कोई question है, आप इससे बहुत जल्दी जा सकते हो, ठीक है, नमचर हमारा 13 number question, ठीक है, 13 number question देखिए, value है जो हमारे पास में, 1, 1, 1, A, B, C, B plus C, A plus C, and A plus B, और next रो कर रहा है कि value क्या होगी, option A, B, C, and D, पहले आप रोगे value कर रहा है, 0 रहेगी, A plus B plus C रहेगी, A plus B, B plus C, and C plus A value रहेगी, D में है नमचर आप देखिए, चार आपसन है हमारे पास में, ठीक है, चार आपसन है, इन चार आपसन में से आपने देख रहा है, यहाँ पे value 1, 1, 1, A, B, C, B plus C, A plus C, A plus B, ठीक है, कोई बात ना, अब यहाँ पे देखा है हमने क्या, कि अगर मैं C2 में C3 को add कर दूँ, ठीक है, तो कुछ हमारी बात बनेगी, 1, 1, 1, और यह हो जाएगा, A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus कितना C, नेक्स्ट हमारा हो जाएगा, B plus C, A plus C, and A plus B, और इससे हम, अगर इस वाले से, A plus B plus C कामन ले लेंगे, तो A plus B plus C कामन लेंगे, तो 1, 1, 1, नेक्स्ट भी 1, 1, 1, और यह हमारा हो जाएगा, B plus C, या A plus C, और A plus B, यहाँ पे 2 काला हमारे से मिल गए हैं, तो value हमारी कितनी हो जाएगी, 0 हो जाएगी, यह सारा जो basic है, आपको उगर write करना है, पढ़ना है, सीखना है, तो आप हमारी basic class यो चल लई है, वहाँ पे इसको सीख सकते हैं, ठीक है, तो यह हमारा हो गया, यह हमारा 13 number था, नेक्स्ट हमारा है 14 number question, 14 number question, value कह रहा है, if omega is a cube root of unity, हम से कह रहा है, if omega is a cube roots of unity, then एक determinant value है, कह रहा है कि 1 omega square, omega square 1 omega, next number कह रहा है कि omega omega square 1, और कह रहा है कि इसकी value क्या होगी, option a, b, c entity, first option रहा है, एक आएगी 0 हाएगी, omega square रहेगी या omega रहेगी, यहाँ पे हमने क्या किया, कि c1 10th to c1 plus c2 plus कितना c3, तो यहाँ से देखिए value, 1 plus omega plus कितना omega square, 1 plus omega plus omega square, 1 plus omega plus omega square, यहाँ पे हो गया omega 1, और कितना omega square, और यह हमारा हो गया omega square, omega और कितना 1, यहाँ पे 1 plus omega, अगर cube root आप unity हैं, तो यह हमें पता होना चाहिए, कि 1 plus omega plus omega square, value कितनी होती है, 0, अब यहाँ पे देखिए, हमारा 0 हो गया, ठीक है, यहाँ पे value हमारी 0 हो गयी, तो यहाँ पे देख लेंगे, यह, तो यह value 0, 0, 0, तो omega, 1, omega square, या इसको ऐसे नहीं करना है, यहाँ से 1 plus omega, plus omega square कामन ले लिया, तो यहाँ पे बचा 1, 1, 1, अब इसका मान 0 होता है, तो determinant में value 0 करवाओ, यहाँ पे कितना हो जाएगा, पूरा 0 मिलेगा, तो अपसा नमर B, इसता right answer, ठीक है, अपसा नमारा कौन सा, B सही रहने वाला है, नेक्स्ट नमारा 15 नमर question, फिप्टी नमर question लेके question भड़े हैं, तो क्या हुआ लेकिन सही है, इज़दार question है, नेक्स्ट नमरा वेलू है, 1, 2, 3, ठीक है, नेक्स्ट नमरा 1, 3, 5, सॉरी, 1, 3, 4 है, नेक्स्ट में है, 1, 4, 5, 1, 4, और कितनी है, 5, कर रहा है कि इसका मान क्या होगा जाके, ठीक है, इसका मान क्या होगा, option A में वेलू है, 1440 है, option B में वेलू है, 1 है, option C में वेलू, minus 1 है, option D में वेलू कर रहा है, none of the each, अब इसको सॉल्फ करना, इसमें सॉल्फ ट्रिक क्या, इसको सॉल्फ कर लो, तो 5, 3, 15, 16, कितना हो जाएगा, minus 1, 5, 3, 15, 16, कितना हो जाएगा, minus 1, चो कि 1 पे कराएगे, फिर minus 1 पे, तो 5, 2, 10, 12, 12, कितना हो जाएगा, minus 2, तो पांद माइनस दो प्लस दो वैलू कितने मिली माइनस को आपसा नमर सी इस तराइट अंसर ठीक है एक पर करवाएंगे पांद यह 15 16 से घटेगा माइनस वन आएगा फिर एक यह माइनस हो जाएगा ठीक माइनस यहाद रखना पांद उनी दस चारतें बारा दस से बारा माइनस माइनस हो गया प्लस तो प्लस कट हो गया एक पर करवाएंगे पांद में दस चारतें बारा तो फिर हमारा भाई मिला जाके ठीक है सुरी चार दुनी यहाट तीन तरकन तो हमारा माइनस मिला जाके कुछ गलत हो गया कुछ गलत हो गया देखनेंगे अगर मैं एक पे करवा रहा हूँ तो पांते हैं 15 माइनस कितना 16 माइनस एक पे करवाऊंगा तो इसका हिससे कितना हो जाएगा 10 इसका हिससे कितना हो जाएगा 12 फिर एक पे करवाएंगे तो यह बैंने हो जाएगी, यह- पंधरम. फिल मैंख क्च प्लेश कई भाईस, यह क्या होगे बैई? 15 southern states, मैंख कई भाईस, मैंख के सबीत, और यहांद एक भी खरवा यह यहां, उनuju हैंपनी, तो इसलिए थोड़ी सधर मैंख कई भाईस, वेल्यू कितनी हो जाएगी, अपसा नमबर T नेक्स्ट हमारा 16 नमबर क्वेशन 16 नमबर क्वेशन जो हमारा है, देखिए एक मैट्रिक्स लिखी है A, H, G, G A, H, G, N, G नेक्स्ट वेल्यू है 0, B, C, E 0, B, C, और कितना है, E है नेक्स्ट वेल्यू है 0, 0, D, और कितना है, K है नेक्स्ट है, 0, 0, 0, L है और कहरा है कि इसका मान क्या होगा जाके इसका मान क्या होगा जाके आपसन A, B, C, D पहले आपसन वेल्यू है कहरा है, G, H, K, L आपसन A, B, H, G नेक्स्ट में है A, B, D, L और नेक्स्ट आपसन में नम आप दीज़, ओकी? अब यहाँ पे देखिए यह चार आपसन है और इन चार आपसनों में इसे देखिए सबसे पहले important क्या है? कि यहाँ पे देखिए कि यह man diagonal को, जो mok diagonal है उसको छोड़के नीचे के जितने भी element है, सारे के सारे 0 है जब नीचे वाले 0 हैं, उपर वाले कुछ element मिलेंगे तो यह determinant बोला जाएगा इसको बोला जाएगा अपर triangular matrix फिलाल बोला जाएगा ठीक है? यह matrix में चीज़ा यहाँ आती है तो इसकी value दिखाना है तो इन सब का multiply ठीक है? मैं अटाइडल को multiply कर पाले है next नमारा 17 number question तो 17 number question देखिए कह रहा है कि अगर कह रहा है कि अगर n is not equal to 3 के मतलब n जो है 3 का multiple नहीं है and कह रहा है and 1, omega, omega square are cube roots of unity then हमसे कह रहा है कि value क्या रहा है कि यहाँ पर एक triangle value है पहले में 1 plus omega 1 omega की power n omega की power 2 n next में value है कह रहा है कि omega की power 2 n 1 omega की power n next में value है omega की power n omega की power 2 n 1 है और क्या रहने वाला है option A, B, C and D पहले आपसे नहीं value 0 omega and omega square and 1 ठीक है यहाँ से मैंने किया हुआ है C1 temp to C1, C2 और कितना? C3 यहाँ से देखे जो हमारा add होगा 1 plus omega की power n plus omega की power 2 n next भी add करेंगे तो 1 plus omega की power n omega की power 2 n next भी हमारा हो जाएगा omega की power n omega की power 2 n और next हमारा omega n 1 omega की power 2 n omega की power 2 n omega n और 1 ठीक है? 1 plus omega की power n plus omega की power 2 n to 1 plus omega की power n plus omega की power 2n So, आँगे बढ़ेंगे तो यहाँ पिर देखेंगे कि value जो है 1 plus omega की power n plus omega की power 2n value given थी तो मैंने इसी को common लेने की कोशिस की तो omega की power कितना हो गया? 2n हो गया तो यहाँ पे 1, 1, 1 next हमारा omega की power n 1, omega की power 2n omega की power 2n omega n and 1 यह मिला जागे अब देखो जब मैंने complex number में बताया था इस तरीके से था तो मैंने बताया था इस यह इचा multiple of 3 इसकी value जो हमारी है 0 नहीं मिलेगी इस यह इस नाट multiple of 3 तो इसकी value कितनी मिल जाएगी? 0 मिल जाएगी कैसे? अगर यहाँ पे 3 रखेंगे omega की power 3 और यहाँ पे हो जाएगा omega की power स्वारी कुछ गड़बर हो गया यह हमारा अगर omega की power 3 यह जो है multiple है 3 का तो यहाँ पे जो omega की power 3 value 1 omega की power 6 तो यहाँ पे यह जो पूरे determinant की value है 0 में नहीं मिल पाएगी अगर यह जो है 3 का multiple नहीं होगा तो 3 multiple के अलावा कुछ भी हो सकता है तो यहाँ पे इसकी जो value है 0 मिलने की कोशिच 0 की ओर 10 होगी या 0 मिल भी जाएगी तो 0 इंटू आँगे जो भी multiply होगा उसकी value final क्या हो जाएगी 0 ठीक है 17 number question है next हमारा 18 number question ठीक है next हमारा 18 number question है 18 number 18 number question देखिए हमसे कह रहा है हाँ कह रहा है the equation the equation 2x plus 3y 2x plus 3y plus 4 is equal to 0 है next हमारा है 3x plus 4y ठीक है next हमारा है 3x plus का 4y plus 8 is equal to 0 sorry plus 6 is equal to 0 है and हाँगे equation है कह रहा है कि 4x plus 5y 4x plus 5y plus 8 is equal to 0 ठीक है ठीक है पहले अप्चन में कह रहा है कि जो value है consistent होकी जाके अप्चन B में है inconsistent value होकी जाके अप्चन C में value जो है कह रहा है consistent होकी जाके sorry consistent हो गया yes इसमें कह रहा है with unequal solution ठीक है फिर हमसे कह रहा है consistent value होकी जाके और इसमें कह रहा है कि with infinity many solution with in 590 many solution ठीक है और D आपसन में value है कह रहा है कि none आप दीज़ यहाँ पी देखिए अगर मैं इसको determinant form में लिखूँ तो D जो equal to जो value होकी जाके 2 इधर 3 और इधर कितना 4 next में 3 4 और 5 0 0 0 तो यह determinant की क्योंकि पूरा एक यह हमारा पूरा एक कालम 0 है determinant की value जो हमारे होगी 0 होगी जाकि अगर मैं D1 लिखूँ तो D1 के लिए X के केवल कॉपी सेंट ठीक है केवल और केवल X के कॉपी सेंट D1 के लिए क्या होता है यहाँ से value यहाँ पे देखिए 4 और कितना 6 और कितना 8 और कितना यह हो जाएगा 3 4 5 0 0 0 तो यहाँ से D1 की value कितनी मिलेगी 0 इसी तरीके से D2 की भी value 0 D3 की भी value कितनी मिलेगी 0 तो यहाँ से हमने देखा कि D हमारा 0 है D की value जो हमारी 0 है D1 की भी value 0 है D2 की भी value 0 है यहां पर जब 0 है हर एक पार्ट के लिए 0 है तो यहां पर है मैंने स्लिएशन मिले जाके आंसर अपसर नंबर सी इसता राइट आंसर नेक्स्ट अमारा 19 नंबर क्वेश्चन होगा जाके नेक्स्ट नमारा 19 नंबर क्वेश्चन 19 नंबर क्वेश्चन में देखिए हाँ yes 19 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अगर determinant value है minus a square a b minus a square sorry minus a a b and कितना है a c है next में है a b minus b square और कितना है b c है next में कह रहा है कि a c है b c है and कितना है minus का c square है then हमसे कह रहा है k into a square b square c square then k is equal to 5 k क्या मिलेगा option a minus 4 option b 4 option c 2 option d कितना मिलेगा आठ मिलेगा ठीक है तो फिर वही बात हमारे पास में a बरावर 1 b बरावर minus 1 c बरावर 2 लिखना है यहां से देखेंगे अब बरावर 1 यह होजया ऑब कितना होजय इस इतना मैंü झकर डह को दो ab कितना होजया एगा मैंदस फिर कितना होजया गताविद से क्वटर रॉट क्यिके इए destination कितना दो A B minus 1 B square 1 minus का तो B square यहां पर minus 1 रहेगा sorry यह minus 2 BC कितना रहेगा minus 2 AC कितना 2 BC कितना minus 2 C square कितना होगा याके minus 4 यहां पर minus A को कामन देंगे तो इसका गुणा इसमें कितना हो जाए माइनस चार माइनस एक चार और इसका गुणा इसमें तो माइनस कितना चार ठीक है इसका गुणा इसमें माइनस माइनस प्लस तो माइनस का चार हो गया और ये मार कितना हो गया चार हो गया फिर माइनस माइनस प्लस आंगे बढ़ेंगे इसका मल्टिप तो इसका इससे प्लस का छाए दो का ज। itu। यह वैलु भी जीरू चार कतना होगे और था कितना दूदुनी चार दूदुनी कितना हो गया आट हो गया ठीक है दूदुनी चार चार दूदुनी कितना हो गया आट हो गया आगे बढ़ेंगे A² B² C² चुकि A² B² C² तो यह मारा कितना हो गया? 16 हो गया, बराबर के लिखा हुआ, A² की जगे 1 B² की जगे 1, C² की जगे 4, 4 एकम 4, 4 चार पुटो को 16 तो कि बराबर जो value मिले कितनी मिले है? 4 अब से number B, इस्ता right answer ठीक है? तो इस type यह question हमारा Air Force में आ चुका है, Air Force में आया हुआ question Navy में भी repeated है, NDA में तो हर बार ही पूच लिया जाता है तो यह जो question है बहुत important question है, इसके 2-3 type है, इसके 2-3 type को आप learn कर लीजिए and value याद कर लीजिए आपको बहुत ही help मिलेगी उससे ठीक है? नेक्स्ट हमारा 20 नमबर question है 20 नमबर question Yes नेक्स्ट हम से देखिए कह रहा है कि if omega is a omega is a complex root of unity complex root of unity then हम से कह रहा है 1 1 plus omega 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 1 1 plus omega next में कह रहा है कि 1 plus omega omega 1 ठीक है? कह रहा है कि इनकी value क्या होगी जाके ठीक है? option A 4 option B 3 option C 0 option D minus 3 ये navy में भी आया हुआ question है ठीक है? air force में भी आ चुका है 2019 वाले period में ये आया हुआ था ठीक है? 2019 वाले में आया हुआ था अब इसको हमें solve करना है तो यहां पे solve करना है तो एक चीच कुछ चीज़े कुछ चीज़े क्या 1 plus omega plus omega square value 0 होती है अगर हमारे पास 1 plus omega लिखा हुआ इसके जगे omega square लिख सकते हैं अगर 1 plus omega square लिखा हुआ है तो इसके जगे ये हम लिख सकते हैं ठीक है ओके अब चूंकी देखे यहां पे 1 1 plus omega square की जगे minus का omega square omega लिखा हुआ है omega हो गया 1 हो गया minus का omega square minus का omega square omega 1 ठीक है ये हमारा हो अब एक पे एक expansion करेंगे इसका इससे होगा 1 minus minus plus omega की power कितना 3 omega पे करेंगे तो minus का हो जाएगा इसका इससे कितना हो जाएगा minus का omega square इसका इससे हो जाएगा कितना हो जाएगा omega square ठीक है आँगे minus का omega square ठीक है ये और इसका इससे करेंगे तो कितना हो जाएगा omega की power 4 इसका इससे करेंगे तो minus का omega ठीक है तो ये 1 plus omega cube कितना हो जाएगा तो और यहां पर कितना हो जाएगा ओमेगा दो ओमेगा इसकोर कितनी वैलू हो जाएगी दो ओमेगा इसकोर तो माइनस का दो माइनस माइनस प्लस तो यह हो जाएगा दो ओमेगा की पावर कितना ती आंगे बढ़ेंगे तो यह हो जाएगा ओमेगा की तो उससे हमें कोई रेना देना नहीं था तो यहां पर देखिए तो दो यह और प्लस का दो यह उमेगा की बाइलू बन तो फाइनल आंसर कितना हो गया चार आपसा नमबर एज ता राइट आंसर क्योंकि कुछ थोड़ा इंपॉर्टेंट काम है तो आज हमने पूरा 25 टारगेट नहीं पूरा किया हुआ है और आज हमारी 20 कोशन है यह बहुत अच्छे कोशन है अच्छे कोशनों का मैक अप है आप अगर कोशनों को करेंगे तो इसी टाइप से कोशन आपको जरूर मेलते हैं बहुत जल्दी नेक्स सेशन में तब तक के लिए जैहिन गुटपाई